जरूर इसको ध्यान से सुने क्योंकि यह आपके बहुत काम की है वैसा कि सब के काम थे वाद को संतुलित रखना है अगर जिन्दगी भर तो शुद्ध तेल खाओ यह पहली बाद शुद्ध तेल खाओ आपके में में तुरण सवाल आएगा क्या हम तेल शुद्ध नहीं खा रहे हैं हाँ आपका तेल शुद्ध नहीं है जिन जिन को घर में वाद की बीमारी है समझ लो तेल किसी का शुद्ध नहीं है आप बोलेंगे जी हम तो बजार से लाए है डबल रिफाइंड ट्रिपल रिफाइंड ये डबल रिफाइंड ट्रिपल रिफाइंड वाने जहर तेल नहीं आपको मालूम है यह double refined triple refined चक्कर क्या है तेल जो होता है न जो तेल मिल से निकाला जाता है जैसे तिल, जैसे सरसों, जैसे नारियल, जैसे मुनफली आपने दे दी किसी तेल मिल वाले को उसमें piece के तेल निकाल दिया ये है शुद्ध तेल ये खाऊ तो फिर बाकी तेल क्या है बाकी में समय मिलावट वो मिलावट पता है क्या है तेल को जब रिफाइन करते हैं तो तेल की चिकनाई निकालते हैं और जब तेल की चिकनाई निकल जाती है तो तेल पानी हो जाता है और तेल की जब एक बार चिकनाई निकाली जाती है तो उसको करते है रिफाइनिंग और फॉइल जब दो बार चिकनाई निकालते है तो डबल रिफाइनिग और तीन बार निकाल लिया तो ट्रिपल रिफाइनिग तो बचा क्या उसमें पानी है वो तो आप चिकनाई से घबराने लगे आजकर हाँ और डॉक्टरों ने डरा दिया कॉलस्ट्रॉल बढ़ जाएगा जी चिकनाई मत खाना मैं आपको तो कहने आया हूँ ये कि चिकनाई खाना देख के खाना कौन सी खाने लाइक है कौन सी खाने लाइक नहीं है चिकनाई दुनिया में दो तरह की है एक अच्छी और एक बुरी बुरी चिकनाई कभी मत खाओ और अच्छी चिकनाई जरूर खाओ जो अच्छी चिकनाई होती है वो शरीर में बढ़ाती है High Density Lipoprotein HDL यह अच्छी चिकनाई और जो बुरी चिकनाई है वो बढ़ाती है LDL Low Density Lipoprotein तो वो चिकनाई कभी मत खाओ जिससे LDL बढ़े वो खतरनाक है और वो चिकनाई जरूर खाओ जिससे HDL बढ़े क्योंकि उसकी जरूरत है यह जो अच्छी चिकनाई कैसा दिखता है ऐसा हो जाएगा चिकनाई तो खाओ नहीं तो शरीर की चमक चली जाएगी यह जो चहरा चमकता है ना हमारा यह चिकनाई के काहनी अगर चिकनाई में यह शरीर में है तो पिलपिला हो जाएगा देखने में अच्छा ही नहीं लगे तो चिकनाई तो खाओ, अच्छी वही अब आप पूछोगी अच्छी चिकनाई कहां मिलती है अच्छी चिकनाई मिलती है शुद्ध तेल को शुद्ध तेल मैंने बता दिया नारियल, सरसों, तेल, मुंखली उसको मिल में डाला, मशीन में सीधे तेल लिखला कुछ मिलाया ने, कुछ किया ने, वो तेल शुद्ध, वो खाओ जिन्दगी पर खाओ, कोई तकलिफ नहीं आने वरे क्योंकि शुद्ध तेल से HDL बढ़ता है और वो हमें चाहिए अशुद्ध तेल मत खाओ अब अशुद्ध तेल कौन सा? रिफाइन तेल, Double Refined तेल, Triple Refined तेल, डालडा सबसे खतरना का शुद्ध तेल हैडालडा वेजेटेबल आयल है तो वेजेटेबल आयल मत खाओ, रिफाइन तेल मत खाओ, डालडा मत खाओ ये तेल से जिन्दगी भर बचो शुद्ध तेल खाओ किसका खाएं जो आपकी तासीर को सूट करें उसका फाओ किसी को लगता नारियल का तेल अच्छा तो नारियल का फाओ तिल का किसी को सूट करें तिल का फाओ मुझवली का करें मुझवली का फाओ वैसे आप जहां रहते हो यहां के लिए नारियल तेली अच्छा जब आप राजिस्थान जाओगे तो वहां के लिए सरसों का तेल अच्छा जब आप जम्मु कश्मीर जाओगे वहां के लिए तिल का तेल बहुत अच्छा पहाड में रहें तो तिल का तेल मैदान में रहें तो सरसोँ आधी कते और समधर के किनारे रहें तो नारिय कते शुद ख़ौ तबही तकलीफ नहीं आए और जिन दिन में वाद का कभी कोई रोग नहीं आएगा शुद तेल की इतनी ताकत दो अवाद के असी रोग हैं असी शरीर में गुट्टों का दर्द, कमर का दर्द, कंदे का दर्द, जोडों का दर्द, ऐसे असी रोग है ये सब रोगों से बच जाओगे, शुद्ध तेल को अब कहा से आएगा, मदुरई में ढूडो, कोई तेल मिल है क्या नहीं है तो लगा लो बहुत सस्ते में मशीन आती है आज का जो गुजरात वाले भाईब है न, राज़कोर्ट में मैंने देखा शुद्ध तेल लिकालने की मशीन पचास हजार की है और वो इतनी छोटी है कि दस फिट लंबा कमरा, दस फिट चोड़ा कमरा उटने में लग जाती है और सब तरह के तेल एकी मशीन से निकलाते है नारियल का भी निकलता है, सरसों का भी निकलता है, तेल का भी निकलता है मुफली का भी उसी मशीन से निकलता है तो पचास हजार के मशीन का ओडर दे दो या लग लालो, क्या मुश्किल है अपनी अपनी नारियल लेके जाओ तेल लेकल वागे लाओ मूँखली लेके जाओ तेल लेकल वागे और या तो कोई पुरानी तेल मिल होगी ढूड़ लो उसे जिंदा कर दो बंद हो गई होगी फिर वापस चालू कर और नहीं तो मेरी बात मानो एक लकड़ी का कोलू बनवालो बड़ाई यहाँ है पंद्रे बीस हजार में लकड़ी का को कोलू बन जाता है जो बेल से चलता वो सबसे बढ़ी आए उसमें से तेल लेकल वागे खाओ जिंदगी में कभी भी बात का रोग नहीं आए और नहीं तो तयार रहो तो आप तया कर लो क्या करना मैंने तो बता दिया भाईया शुदू तेल खाओ एक मशीन लगवाओ नहीं तो कोलू लगवाओ बेल से चलवाओ बड़ा पुन्नी में लेगा आपको भी और जिसका तेल निकालोगे उसको अब मैंने तो बहुत तेल वालों को देखा वो फोकट में तेल निकालते हैं पैसे भी नहीं लेते हैं मैं पूझा भाई तुम्हारा खर्च कैसे निकलता है वो कहते हैं जो तेल निकालते हैं ना उसमें तेल तो दे देते हैं जली रख लेते हैं उसको देच के पैसा निकलाता है कि तक बढ़ी है